Hello everyone, this is doctor Sam और आज हम पढ़ रहे हैं ऑस्मो रेगुलेटर नंबर टू। देखो, इससे पहले हमने ना ऑस्मो रेगुलेटर पढ़े थे। अगर आप लोगों ने हमारा पिछला वाला लेक्चर नहीं देखा तो आप लोग ज़रूर देखें। तो इससे पहले हम पढ़ चुके थे ऑस्मो रेगुलेटर। एक ऐसे ऑस्मो रेगुलेटर्स हम पढ़ चुके थे जिसकी बॉडी के अंदर साल्ट ज़्यादा था और बाहर कम था। सही है, बाहर बाहर जो था वाटर ज़्यादा था और अंदर जो था वाटर कम था, तो वाटर कंटिन्यूअसली अंदर की तरफ जा रहा था। लेकिन आज का जो हमारा टॉपिक है, हम एक ऐसी एनिमल के बारे में बात कर रहे हैं जो कि हाइपो है। हाइपो का मतलब ये है कि उसके अंदर साल्ट कम है, सही है, और बाहर जो है, बाहर बाहर साल्ट ज़्यादा है। देखो यहाँ पर साल्ट ज़्यादा है, सही है, और अंदर जो है वो कम है। अच्छा, अब लोग आप लोग गौर करें कि अगर एक एनिमल है उसके अंदर साल्ट कम है और वाटर ज़्यादा है, यहाँ पर वाटर ज़्यादा है, सही है, वाटर क्या है, बहुत ज़्यादा है, तो वाटर तो कंटिन्यूअसली बाहर की तरफ आएगी। वाटर किस तरफ आएगी? बाहर। मैंने आप लोग को बता दिया था कि वाटर क्या है, ये एक साल्ट लावर है। बाहर क्या है, बाहर साल्ट ज़्यादा है और अंदर कम है, तो वाटर बाहर की तरफ आएगी। अब अगर एक एनिमल है और उसमें जो है आ, वो मेरीन एनिमल है, मेरीन, और मेरीन वाटर में रह रहा है, तो मेरीन वाटर में तो साल्ट बहुत ज़्यादा होता है, तो उस एनिमल से वाटर जो है वो बाहर की तरफ आना शुरू हो जाएगी। जब बाहर आना शुरू हो जाएगी तो उस एनिमल को कौन कौन से प्रॉब्लम सामने आएंगे और वो उनसे कैसे बच सकता है, सही है। तो अब हम वो पढ़ रहे हैं, लेकिन इससे पहले इसकी एग्जाम्पल में आप लोगों ने क्या लिखना है, मेरीन टीलोस्ट्स, यानी कि टीलो ओस्ट का मतलब क्या है, बोन। तो मेरीन टीलोस्ट जो है ना, बोनी जो फिशेज होते हैं, बोनी फिशेज, तो उनको ये प्रॉब्लम सामने आता है। क्या प्रॉब्लम उनको सामने आता है कि उनकी बॉडी से वाटर बाहर की तरफ आता है, क्योंकि बाहर जो होता है ना बहुत साल्टी एनवायरनमेंट, बहुत साल्टी वाटर में वो रह रहे होते हैं। अब अगर एक एनिमल साल्टी एनवायरनमेंट में रह रहा है तो उसकी बॉडी से कंटिन्यूसली वाटर बाहर आ रहा है। अब देखो इस एनिमल को क्या प्रॉब्लम हो रहे हैं, इस एनिमल को एक्सेस साल्ट का सामना करना पड़ रहा है और वाटर लॉस। देखो एक तो इससे कंटिन्यूअसली आप लोग प्रॉब्लम्स देखें, प्रॉब्लम्स क्या क्या हैं, प्रॉब्लम्स हैं हमारे पास, गौर करें, हाँ प्रॉब्लम्स में आप लोगों के पास दो प्रॉब्लम है। क्या प्रॉब्लम है, एक्सेस ऑफ साल्ट, सही है। एक्सेस साल्ट क्या मतलब, बाहर बहुत ज़्यादा साल्ट है तो साल्ट अंदर की तरफ जा सकती है ना, बाहर बहुत ज़्यादा है तो साल्ट अंदर की तरफ जा सकती है। और दूसरा क्या है, वाटर लॉस, इसकी बॉडी से कंटिन्यूसली वाटर जो है वो लॉस हो रहा है, तो ये एनिमल क्या करेगा, ये एनिमल ऐसी आ, काम करेगा जिसकी वजह से ये वाटर लॉस को कंपेंसेट कर सके। कैसे कंपेंसेट कर सकता है, अगर एक चीज़ की वजह, एक, एक एनिमल से वाटर लॉस हो रहा है तो यार वो ज़्यादा से ज़्यादा पानी पिएगा ना। अब अगर मेरी बॉडी से, मेरी बॉडी से अब मैं सपोज कर रहा हूँ, अगर मेरी बॉडी से ज़्यादा वाटर निकल रहा है तो मुझे ज़्यादा से ज़्यादा वाटर पीना चाहिए ना, सही है। तो ये एनिमल क्या करेगा, ये एनिमल क्या करेगा, जब इसकी बॉडी से बाहर वाटर लॉस हो रहा है तो ये ज़्यादा से ज़्यादा पानी पीना शुरू करेगा। जब पानी पीना शुरू करेगा बहुत ज़्यादा मोर साल्ट इसके अंदर दाखिल होगा। एक एनिमल जो देखो बाहर बहुत ज़्यादा वो है ना।